So hello friends, welcome back to my new video. आज की वीडियो में आपको बताऊंगा एक और अमेजिंग मॉडिफायर के बारे में। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं यहाँ पे बिना किसी देरी के। तो आप लोगों को जैसे कि पता है यहाँ पे जो है मैंने मॉडिफायर सीरीज़ जो है यहाँ पे ब्लेंडर में यहाँ पे ऑन कर रखी है यहाँ पे। तो उसमें आप लोग यहाँ पे जो है बहुत सारे अभी तक यहाँ पे जो एपिसोड्स आ चुके हैं। तो अब यहाँ पे जो हम लोगों ने यहाँ पे स्क्रू मॉडिफायर तक जो है जितने भी मॉडिफायर हैं वो सारे कवर कर रखे हैं। आज का जो हमारा मॉडिफायर है वो हमारा यहाँ पे Skin Modifier है। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे बहुत ही कम मॉडिफायर जो यहाँ पे बच चुके हैं, जिनको यहाँ पे मैं आने वाली वीडियो में कवर कर दूंगा। तो आज का जो हमारा मॉडिफायर है वो हमारा Skin Modifier. तो इसको समझने के लिए यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा क्यूब और लाइट है इसको यहाँ से डिलीट कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो है हम लोगों का क्या करना है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स में जाना है हमारे जो यहाँ पे, उसमें ऐड ऑब्जेक्ट में जाने के बाद यहाँ पे हम लोगों को एक सिंगल वर्टेक्स यहाँ पे ऐड कर लेनी है। सिंगल वर्टेक्स को यहाँ पे ऐड करने के बाद अब हम लोगों को यहाँ पे इससे कुछ एक स्ट्रक्चर बनाना है, एक ह्यूमन स्ट्रक्चर टाइप यहाँ पे हम लोगों को एक यहाँ पे स्ट्रक्चर रेडी करना है। तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग थोड़ा ज़्यादा कुछ नहीं करेंगे, एडिट मोड में जाके यहाँ पे एक्सट्रूड और यहाँ पे थोड़ा एक्स वाई जेड डायरेक्शन को फॉलो करते हुए यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाएंगे। जैसा कि आप लोग यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आप लोग यहाँ पे जो है इसको ईजिली क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पे आप लोगों को बस ई प्रेस करना है अपने कीबोर्ड में और उसके बाद यहाँ पे एक्सट्रूड करते करते ईजिली यहाँ पे आपको ग्रैब कर करके इसको यहाँ पे एक ह्यूमन स्ट्रक्चर की तरह यहाँ पे आप लोगों को बेसिक सा स्ट्रक्चर यहाँ पे रेडी कर लेना है। तो मैं यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप धीरे धीरे इसको जो यहाँ पे क्रिएट करता जा रहा हूँ। आप लोगों को यहाँ पे इसके हैंड और लेग्स जो है वो यहाँ पे थोड़ा आ, मतलब प्रॉपरली बना लेने हैं ताकि आप लोग यहाँ पे जो इसको ईजीली समझ सकें। आप लोगों को इतना फ़ाइन यहाँ पे स्ट्रक्चर बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर आप बाद में जब प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोग यहाँ पे फ़ाइन स्ट्रक्चर बना सकते हैं, पर अभी जो आप यहाँ पे बेसिक से भी यहाँ पे ईजिली समझ सकते हैं। तो इसके बाद यहाँ पे मैं इसके जो लेग्स है उसको यहाँ पे थोड़ा सा और एक्सट्रूड कर देता हूँ। यहाँ पे दोनों लेग्स यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे मैं इसका जो है हेड यहाँ पे उसको एक्सट्रूड कर देता हूँ। यहाँ पे इसका हेड भी कंप्लीट कर देता हूँ। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा ये स्ट्रक्चर है वो यहाँ पे जो है बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। इसके बाद मैं इसके हैंड्स को जो है यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे टिल्ट कर देता हूँ और टिल्ट करने के बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पे जो हमारा हैंड्स है वो थोड़े यहाँ पे आ, आ, सही से लगने लग जाएंगे। अभी यहाँ पे एक बिल्कुल यहाँ पे खड़े हुए इस स्ट्रक्चर की तरह लग रहा है यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं इसको इसमें यहाँ पे ये प्रॉपर तरीके से यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बन के रेडी हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे जो है सीधा मॉडिफायर्स में जाते हैं। अब मॉडिफायर में जाने के बाद यहाँ पे Skin Modifier जो उसको यहाँ पे इनेबल कर देते हैं। जैसे ही हम लोग यहाँ पे इसको इनेबल कर देंगे इसके बाद यहाँ पे क्या होगा, हमारे पास जो हमारा हमने जितनी भी यहाँ पे वर्टिसेस लिए थे उस पर यहाँ पे ऑटोमेटिकली यहाँ पे जो होगा मैश कवर हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे अगर आप यहाँ पे बिल्कुल फाइन स्ट्रक्चर बनाते हैं तो आप लोगों को यहाँ पे प्रॉपर वे में यहाँ पे आप लोगों को यहाँ पे मैश मिल जाता है इसके इस आपको वर्टिसेस के ऊपर। तो हमारे पास यहाँ पे जो है branch smooth, symmetry, shading smooth, mark loose, create loose, यहाँ पे क्रिएट आर्मेचर, मार्क रूट और यहाँ पे इक्वलाइज, यहाँ पे रेडियाई करके आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो इन सारे ऑप्शंस को यहाँ पे जो है मैं आपको डिटेल में अभी एक एक करके स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे जो है अपना ये हमारा जो यहाँ पे मैश बन के यहाँ पे रेडी हो चुका है। इस ऑब्जेक्ट में हम लोग यहाँ पे जो है अपने यहाँ पे शेड स्मूथ यहाँ पे कर सकते हैं। हमारे पास यहाँ पे ब्रांच स्मूथ और यहाँ पे स्मूथ शेडिंग के दो ऑप्शन मिल रखे हैं। तो इसके लिए हम लोग यहाँ पे पहले वायर फ्रेम मोड में चलते हैं यहाँ पे, और उसके बाद यहाँ पे अपने पूरा जो ये हर यहाँ पे इसमें हमारा वर्टिसेस है उन सभी वर्टिसेस को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद अब हम जो यहाँ पे जैसे शेड स्मूथ में यहाँ पे क्लिक करते हैं तो हमारा जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट जो है यहाँ पे स्मूथ हो जाता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देखेंगे कि हमारा जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे स्मूथ हो चुका है। आप लोग यहाँ पे ब्रांच स्मूथ की जैसे कि यहाँ पे इंक्रीज़ करोगे तो हमारा जो यहाँ पे ये इसकी ब्रांचेस है वो यहाँ पे और स्मूथ होनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पे आप इस तरीके से यहाँ पे आप लोग स्मूथ स्ट्रक्चर भी यहाँ पे इजीली क्रिएट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे अब हम लोग नेक्स्ट यहाँ पे जो स्टेप्स है उनको यहाँ पे सीखते हैं। तो सबसे पहले मैं जिसका हेड है यहाँ पे इसको थोड़ा सा यहाँ पे एक्सट्रूड कर लेता हूँ। तो इसके लिए आपको यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस करके इसको यहाँ पे जो है थोड़ा सा स्केल कर लेना है। स्केल करने से क्या होगा, यहाँ पे आपको थोड़ा सा हेड की पोजीशन आपको यहाँ पे थोड़ा पता चलती रहेगी। तो यहाँ पे जैसे ही मैं मार्क लूज़ पे क्लिक करूँगा, इसके बाद आप लोग देखेंगे यहाँ पे हमारे पास ये हमारा जो मिड पॉइंट है इससे जितना भी मैश है यहाँ पे पूरे मैश को एक साथ बना दे रहा है। यहाँ पे मतलब जो है हमारे हैंड्स और ये यहाँ पे हेड का मैश भी यहाँ पे एक साथ कवर कर दे रहा है। अगर आप यहाँ पे मार्क लूज़ पे क्लिक कर देते हैं और अगर आप क्लियर लूज़ पे क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके में जैसे यहाँ पे हमारा ह्यूमन स्ट्रक्चर बनता है वैसे आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इसके बाद हमारे पास यहाँ पे जो है ये हमारा मिड पॉइंट था जहाँ से हमने इसे स्टार्ट करा था। तो यहाँ पे हम लोग जो है मार्क रूट को यहाँ पे प्रेस कर देते हैं। आप लोग यहाँ पे मल्टीपल टाइम मार्क रूट को प्रेस करते रहेंगे, आप लोगों को यहाँ पे पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे क्या हुआ है। पर ये आपके जितने भी जो यहाँ पे कंट्रोलर्स हैं उनको यहाँ पे बिल्कुल सही पोजीशन पे लाके सेट कर देता है। अभी हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो पूरा सिमेट्रिकल बन रखा है, तो इसलिए आपको यहाँ पे अभी जो है उसका यहाँ पे यूज़ दिखाई नहीं दे रहा होगा। पर जैसे यहाँ पे मैं पोज मोड ऑन कर दूंगा तो आपको यहाँ पे जो आपकी मार्क रूट है वो यहाँ पे विजिबल हो जाएगी और आप लोगों को पता चल जाएगा कि आप यहाँ पे कौन सी यहाँ पे जो आपका वर्टिसेस है उससे आप यहाँ पे इसको कंट्रोल कर रहे हो। तो यहाँ पे हमारे पास जैसे कि यहाँ पे सिमेट्रिकल के ऑप्शन यहाँ पे है, तो आप लोग यहाँ पे एक्स वाई जेड तीनों सिमेट्री यहाँ पे हम लोगों को मिल रखी है। ये हमारे मैश की सिमेट्री के अकॉर्डिंग यहाँ पे वर्क करेगा। अगर आप ये एक्स वाई जेड तीनों को ऑन कर देंगे तो यहाँ पे तीनों एकदम से सिमेट्रिकल यहाँ पे काम करेंगे। पर आप अपने वर्क के अकॉर्डिंग यहाँ पे एक्स वाई जेड यहाँ पे सिमेट्री को सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे एक्स डायरेक्शन में काम करना है तो आप यहाँ पे एक्स एक्सिस की यहाँ पे सिमेट्री को ऑन कर सकते हैं। अभी हमारा जो ऑब्जेक्ट है यहाँ पे पूरा सिमेट्रिकल है, इसलिए आप लोगों को यहाँ पे क्लियरली दिखाई नहीं दे रहा होगा।
तो यहाँ पे अब हम जो है यहाँ इसके बाद यहाँ पे इसके ऑब्जेक्ट मोड में चलते हैं और ऑब्जेक्ट मोड में जाने के बाद यहाँ पे जो है जैसे ही हम यहाँ पे क्रिएट आर्मेचर पे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो यहाँ पे ये स्किन था, इस ये हमारे जितने भी वर्टिसेस थे वो यहाँ पे हमारे बोन में कन्वर्ट हो चुके हैं। बोन में कन्वर्ट होने का मतलब हो गया अब आप लोग यहाँ पे इससे ईजिली यहाँ पे जो है रिगिंग कर सकते हैं। तो अभी मैं आपको जो है यहाँ पे इससे ईजी स्टेप्स में यहाँ पे जो है रिगिंग करके दिखाता हूँ। आप लोग यहाँ पे बहुत ही ईजी तरीके से इसको यहाँ पे कंप्लीट करके स्ट्रक्चर को यहाँ पे बहुत ही ईजी तरीके से रिगिंग कर सकते हैं और आप लोगों को यहाँ पे कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। जैसे कि यहाँ पे मैं अभी इसके हेड को यहाँ पे रिग करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे रोटेट पे जैसे मैं क्लिक करूँगा और उसके बाद जो है मैं इसको यहाँ पे रोटेट करना स्टार्ट करूँगा तो आप लोग देखेंगे कि इसका जो हेड है यहाँ पे वो बहुत ईजीली यहाँ पे मूव करना स्टार्ट कर देगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा मेरा पीसी जो है वो यहाँ पे थोड़ा हैंग हो रहा है, तो उसको यहाँ पे भी थोड़ा सा सेट होने देते हैं। अब आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो यहाँ पे ईजिली यहाँ पे रोटेट हो रहा है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे अगर यहाँ पे बेसिक एनिमेशन बनाना चाहते हैं, अगर आपका सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन अच्छा है तो आप लोग यहाँ पे ईजिली बहुत ही ज़्यादा अच्छी यहाँ पे एनिमेशन क्रिएट कर सकते हैं और आप यहाँ पे बहुत ही अच्छी जो है शॉर्ट वीडियोज़ यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे जो इसके हैंड्स को भी यहाँ पे ईजिली मूव कर सकते हैं। आप लोग यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में आप लोगों को यहाँ पे इसमें कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं आएगी। आप यहाँ पे इसके जो है दोनों हैंड्स को एक साथ यहाँ पे ईजिली किसी भी डायरेक्शन में आप लोग यहाँ पे मूव कर सकते हैं। अगर अगर आप लोगों को यहाँ पे सिंपल एनिमेशन बनाना है तो इसके लिए तो आपके लिए यहाँ पे ये बहुत ही अच्छा एक यहाँ पे फीचर होने वाला है। तो इस तरीके से आप लोग इस मॉडिफायर को जो यूज़ करके अपने जो एनिमेशंस हैं उनको यहाँ पे बहुत जल्दी से जल्दी बना सकते हैं। आप लोगों को यहाँ पे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसके जो लेग्स की जो मूवमेंट है वो भी बहुत ज़्यादा फ्लुएंट हो रही है यहाँ पे। इसके बाद जो है मैं आपको यहाँ पे इसके थोड़े से और स्टेप्स बता देता हूँ। यहाँ पे जो लास्ट में थोड़े बहुत स्टेप यहाँ पे बच चुके हैं। तो अब हम लोग यहाँ पे जो है वापस से क्या कहते हैं, यहाँ पे इसके ऑब्जेक्ट मोड में आ जाते हैं। और ऑब्जेक्ट मोड में आने के बाद इसका जो यहाँ पे ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद इसके एडिट मोड में चले जाते हैं। एडिट मोड में जाने के बाद यहाँ पे हमारा लास्ट बच रखा है एक यहाँ पे इक्वलाइज रेडियाई करके हमारे पास एक ऑप्शन है। रेडियाई मतलब होता है रेडियस। तो यहाँ पे हमारे पास अभी कोई यहाँ पे सर्कुलर यहाँ पे हमारे पास मैश तो है नहीं। तो यहाँ पे हम लोग अभी जो हमारे पास यहाँ पे स्क्वायर शेप में जितने भी मैश हैं या इस ऑब्जेक्ट के बाहर जितने मतलब इस वर्टिसेस के बाहर यहाँ पे जितना भी मैश बना है उसका यहाँ पे जो है ये जैसे यहाँ पे यहाँ पे इक्वलाइज यहाँ पे रेडियाई पे क्लिक कर देंगे तो उसका जितने भी यहाँ पे मैश होगा ये उसको यहाँ पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देगा। आप यहाँ पे दो हैंड्स को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप उसको इक्वलाइज रेडियाई पे क्लिक करेंगे तो उसकी रेडियस को यहाँ पे फिक्स कर देगा और आपके वर्टिसेस से आ, मतलब जितनी भी चारों ओर पे आपका जो मैश है उसको यहाँ पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर देगा यहाँ पे। तो इस इसलिए हम लोग यहाँ पे जो है इक्वलाइज यहाँ पे रेडियाई का यूज़ करते हैं। आप लोग चाहे तो अपने हेड पे यहाँ पे इक्वलाइज रेडियाई क्लिक करेंगे तो आपके जो हेड के चारों ओर का जो मैश है वो यहाँ पे इक्वली जो है यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, वो अनइवन नहीं रहेगा यहाँ पे।
तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पे इक्वलाइज रेडियाई का यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों को यहाँ पे अपने दो स्ट्रक्चर को यहाँ पे बिल्कुल सेम रेडियस यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ब्लेंडर रिलेटेड अमेजिंग वीडियोस अपने चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ। जब तक के लिए बाय बाय।